आज कल जो सोशल मीडिया है उसका जमाना है और ये जमाना अब लगाता चलेगा और बहुत बड़े पैमाने बेब चलेगा क्योंकि सोशल मीडिया ही मेन मीडिया बन गया है और आगे भी ये बनता रहेगा जो आइस्टाबलिस जिसको मेन मीडिया कहते हैं वो कहीं पीछे खतम हो गया एक तो उसकी विश्वशनियता भी खतम हो चुकी है और अब उसमें माधाल का फिल्म जादा चलता है समय समय कारेकरमों का या देश की प्रगती का या देश को आगे बढ़ाने का कारेकरम उसमें चलता नहीं है यह सारा इसलिए होता है क्योंकि हर एक आदमी को टी आरपी चाहिए पैसा चाहिए जितना ज्यादा लोग टीवी को देखेंगे उतना ज्यादा पैसा मिलेगा जितना ज्यादा पैसा मिलेगा उतना ज्यादा आमदनी होगी बिजनिस है और अगर आप बहुत तो बढ़ चलके कोई बात को नहीं कहेंगे, या गुस्ते में नहीं कहेंगे, या भड़काओं नहीं कहेंगे, या परेहट कर नहीं कहेंगे, या ऐसा जो जगड़ा पैता करने का होगा उसको नहीं कहेंगे, या उसको hot news, या उसको sensation, या उसको बहुत ज्यादा breaking, या उसको तोड़ी फोड़ी न्यूज, ब्रेक कमला तोड़ा फोड़ा होता है, ब्रेकिंग कमला तोड़ी फोड़ी न्यूज, तो जब तक आप तोड़ी फोड़ी न्यूज नहीं बनाओगे उसको, तब तक लोग उसको देखेंगे नहीं, तो कितना मिर्स मसाला है तो उसको रोक रोक के देखाना, तोल फोल के देखाना, ब्रेकिंग करके देखाना, ब्रेक करके देखाना, यह उत्ता काम है, यह उनका बिजनिस है मगर मैं बात यहां जो कर रहा हूं वो सोसल मीडिया की कर रहा हूं हो गए हैं इनके पास में कोई धंके सब्जेक्ट नहीं है ये कभी भी जो बात को कहते हैं वो वही बात कहते हैं जो में इस्ट्रीम का मीडिया इनके दिमाग में डालता है ये उस पर प्रिटिकरिया देते हैं जो में इस्ट्रीम का मीडिया इनके लिए खाना बना के लाता है यह उसी को बासी खाने को खाते हैं इनके पास अपना ताजी खाना बनाने की कूबत नहीं है यह अपना खाना नहीं बना सकते जो वो head day जलाते हैं जो main new चलाते हैं उसी पर प्रिटिक्रिया देकर हमें परूजत देते हैं इन्होंने आज तक भी इस बात का जिक्र ने किया, किसी सोचल मीडिया ने कि भारत में इतने सारे धर्म हैं, तो धर्मों पर चर्चा होनी चाहिए जो भारत में सिख्ष में तो वो क्यों आया, क्या करण रहे क्या उसकी रीजन रहे जो बुद्दिज में वो क्यों चला गया ये जो मुसलमान है पूरी दुनिया में जब एक बी नहीं थे फिर ये भारत में कहां से आए और ये यहा lyrics कितने konvverted Muslimान है और ये क्यों convert हुए क्यों ये इन्होंने अपने बाकी चीज़ों को छोड़के या क्या इन्होंने छोड़ा क्या नहीं छोड़ा क्या रिजन रहा ये कनवर्ट हुए और क्या रिजन रहा कि यहां के लोगों ने जो भाई बंदू थे इनकी उन्होंने रोका नहीं और रोकने का क्या करण था या क्या नहीं था ये सवाल के जवाब नहीं करते ये जाती बात को ये कभी बात नहीं करते नहीं जातियों का विश्लिशन करते नहीं ये जातियों को पूस्ते ये जाती लेके खुद बैठे रहते हैं सारे मीडिया वाले अपनी जात लेके बैटर जते हैं तो जात का प्रपोगंडा करते हैं तो जात का प्रपोगंडा करते हैं जात को हालेट करते हैं मगर जाती कैसे बनी कैसे ने बनी जाती का क्या है उसका कोई कायकरम ये लगाते नहीं है ये कभी कोई ऐसा कायकरम नहीं इसकोल खुल को नहीं रहे हैं, इसकोल कहां चले गए, इसक्चा का अब आप क्या है और सिच्छा नहीं होने से हमारा विस्व में क्या पोजिशन रहेगी और क्या इस्तर रहेगा कभी चर्चा नहीं करते ये कभी इस बात की चर्चा नहीं करते कि जो खाना है वो सब्चिंड भारत में है तो उसका distribution क्यों नहीं है ये कभी इस बात की चर्चा नहीं करते कि जो budget में पैसा आता है उस पैसे का distribution कैसे होता है और वो पैसा कैसे कैसे गरीवत तक पहुंचता है या नहीं पहुंचता है ये कभी इस बात की चर्चा नहीं करते कि जो education है वो महंगी की गई तो क्यों की गई उसके क्या प्रभाव है क्या नहीं है ये basically बहुत एक कोकस सा बना हुआ है ये जो media, जो social media, SC, ST, OBC का या minority का है ये बहुत ज़ादा उनके उपर निर्वा है जो media जिससे already देश के subject पर चर्चा करता ही नहीं है तो इनके अपने subject भी उसी पर आधारित होते है इसलिए इस media का, social media का इतना फायदा नहीं हो रहा है ये भी highlight के चक्कर में रहता है ये भी अपनी ख़वरें बेचने के चकर में रहता है ये भी इस चक्कर में रहता है के हमारा YouTube चनल पर ऐसी ख़वर लगे जो सामने वाला तुरंत खोले उसमें चाहाँ उसमें कुछ हो या ना हो तो analytical यानि के analysis करने वाली ख़वरें या जो data वाली खवरें हैं या जो समिधान की लोगसवा की खवरें हैं इसलिए मेरी इन सबसे कि आप अपने सोच का दायरा बदलें और जो एस्टाब्लिस मीडिया है उसके कोश्चनों को उसके बासी खाने को ना उठाएं आप अपना फ्रेस कोश्चन उठाएं बहुत सारे कोश्चन ऐसे हैं जो आप ढूनेंगे और देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन पर तो उन्होंने काम किया ही नहीं है उन्होंने कभी इस बात पर काम नहीं किया कि भारत का 70 साल में development का graph क्या है और कैसे दूसरे देशों की तुल्ला में हम पिछड़ गए और क्यों हमारी हरत खराब है उन्होंने कभी इस बात पर कभी कोई analysis नहीं किया कि भारत के जो पड़े ल नहीं करते कि भारत में जाती बाद सब हर विक्ति रखता है तो जाती बाद पे खुलके टीवी चैनल क्यों नहीं चर्चा करते भारत में खुलकर जाती बाद पे जो लोग हैं वो चर्चा क्यों नहीं करते इसका फाइदा उठाते हैं तो इस पर चर्चा क्यों नहीं करते यह बड़े सारे कोशन हैं, बड़े सारी चीज़े हैं, ऐसी लाखों हैं, मेरा निविदन है कि वो इस पर चर्चा करें और देखें, और सोसल मीडिया होने का सकार आत्मक पहलू समाज को दें, जिससे देश आगे बड़े, दुनिया में हमारा नाम हो और हम अमरीका से भी जादा उपर पहुँच जाएं, धन्यवाद। भी copyright free हैं, आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है, आप इसक सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद. गच्छा में, बतं शरनं गच्छा में, धन्यवाद.